अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्लास थर्ड अपने साइंस की बुक देखिए, डिस्कवर साइंस। इसमें स्टूडेंट्स हम लोग अपना फाइनल का सिलेबस चेक कर लेते हैं, एस ए टू यानी कि, तो उसमें चैप्टर चेक कर लिए, लेसन नंबर ट्वेल्व दी अर्थ, जो हम पार्ट नंबर 11 में पेज नंबर 80 से कंप्लीट करेंगे। Next chapter lesson number 13 heavenly bodies in outer space, part number 12 में हम लोग पेज नंबर 85 से कंप्लीट करेंगे। Next lesson number 14 measurement part number 13 में पेज नंबर 89 से कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे lesson number 12 the earth part number 11 और पेज नंबर है 80। तो सभी स्टूडेंट्स पेज नंबर क्या निकाल लें अपना, 80 निकाल लें, ठीक है। देखिए पेज नंबर आ जाइए 80, लेसन नंबर 12 और लेसन नेम क्या है, दी अर्थ। यूनिट 4 हमारे यूनिवर्स, पार्ट नंबर 14 यहाँ पर, सॉरी पार्ट नंबर 11 शो करना है और यहाँ पर हम सभी को स्टूडेंट्स डेट लिखनी है, ठीक है। चलिए एक्सप्लेनेशन है, the earth is our home. कह रहे हैं अर्थ जो है वो हमारा क्या है, एक होम है, यानी कि अर्थ में हम रहते हैं। All living beings live on it. कह रहे हैं जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं, यानी कि जो भी हमारी जानदार चीज़ें हैं वो सभी हमारी किस पर रहती हैं, अर्थ पे रहती हैं, ठीक है। यानी कि अर्थ जो है वो हमारा रहने का घर है और जितनी भी जानदार चीज़ें हैं वो सभी हमारी किस पर रहती हैं, अर्थ पे रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें फिर the earth is made up of land and water. कह रहे हैं अर्थ जो है वो लैंड और वाटर से मिलकर बना है। About 70% of the earth surface is water and only 30% is land. कह रहे हैं 70% जो है अर्थ वो वाटर से घिरी है और 30% लैंड से। The earth is surrounded by layer of air called atmosphere. Earth जो है वो एक लेयर से सराउंडेड है, घिरी है, जिसको हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। फर्स्ट है इसमें the planets. The earth and other planets are the parts of solar system. कह रहे हैं अर्थ और बाकी के जो प्लैनेट्स हैं वो किसके पार्ट हैं, सोलर सिस्टम के, ठीक है। नेक्स्ट है there are 8 planets in the solar system. 8 planets हैं हमारे सोलर सिस्टम में, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. Mercury is the smallest and Jupiter is the biggest planet. Mercury जो है वो स्मॉलेस्ट प्लैनेट है और जो जुपिटर है वो बिगेस्ट प्लैनेट है। Venus is the hottest planet in the solar system. Venus जो है वो हॉटेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का। Planets have no light of their own. कह रहे हैं प्लैनेट्स की खुद की लाइट नहीं होती है। They glow only when sunlight fall on them. ये कैसे चमकते हैं, जब इन पर सूरज की किरणें पड़ती है। रिमेंबर, कह रहे हैं याद रखिए, earlier there were 9 planets in the solar system. कह रहे हैं पहले क्या था, हमारे सोलर सिस्टम में 9 प्लैनेट्स थे, बट प्लूटो Has now been excluded from the family of planet, जो कि किसका क्या नाम था, प्लूटो। लेकिन कह रहे हैं प्लूटो को अब हमने एक्सक्लूड कर दिया है फैमिली से, यानी कि प्लूट प्लैनेट्स की जो फैमिली है, जो नाइन प्लैनेट्स है उसमें से बाहर कर दिया है प्लूटो को। तो अब कितने रह गए उसमें प्लैनेट्स की फैमिली में, एट प्लैनेट्स, ठीक है। नेक्स्ट है the earth. The earth moves around the sun. कह रहे हैं अर्थ जो है वो सन के चारों तरफ मूव करती है। To us the earth seems to be very big but it is many times smaller than the sun. कह रहे हैं कि हम जानते हैं कि हम देखते हैं कि अर्थ जो है वो बहुत बड़ी है, लेकिन अर्थ जो है वो सन से बहुत ज़्यादा छोटी है। सन यानी कि अर्थ से भी बड़ी है, बड़ा है। But it is the sun is about 150 million kilometres away from the earth. कह रहे हैं सूरज जो है वो हमारे अर्थ से 150 मिलियन किलोमीटर दूर है। That's why it looks small to us, इसलिए ये हमें स्मॉल नज़र आता है। नेक्स्ट आ जाइए, पेज नंबर है 81, शेप ऑफ the earth. अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे अर्थ के शेप के बारे में। The earth is round in shape. Earth का शेप कैसा है, राउंड है। But it is not completely round, लेकिन ये पूरी तरीके से राउंड नहीं है। It is slightly flat at the poles. कह रहे हैं पोल्स से ही थोड़ा सा फ्लैट है, लाइक एन ऑरेंज, जैसे कि ऑरेंज होता है। How can we say that the earth is round in shape. कह रहे हैं कि हम कैसे कह सकते हैं कि अर्थ जो है वो राउंड शेप में है। There are many proofs that show that it is round. कह रहे हैं कि कई सारे प्रूफ हैं जिससे कि हमें ये पता चला कि अर्थ जो है वो राउंड है। Watch a ship sailing away from the shore. कह रहे हैं शिप को देखिए आप जो आपके न-, चलती है नदियों में। Now how does it disappear. कह रहे हैं कि आपको ये कैसे नज़र नहीं आएगी। It does not disappear suddenly, ये एकदम से दिखना बंद नहीं होगी। First its lower part called hull disappear from the side. कह रहे हैं सबसे पहले जो इसका लोअर पार्ट है जिसको हल कहा गया है वो डिसअपियर होगा, हमारी हमें दिखना बंद होगा। Then its middle part and the last its top part, फिर इसका मिडिल पार्ट और फिर इसका टॉप पार्ट जिसको हम कहते हैं मास्ट। कह रहे हैं this can happens only when the surface is round. और कह रहे हैं ये कब होगा, जब चीज़ जो होगी, सरफेस जो होगी वो हमारी राउंड होगी। तो इससे हमें पता चला कि जो अर्थ है वो हमारी राउंड है। This first man to prove that the earth is round in shape. कह रहे हैं कि इस इंसान ने फर्स्टली प्रूव किया कि अर्थ जो है वो राउंड शेप की है। उनका क्या नाम था, फर्डिनेंड मैगेलन। कह रहे हैं ही sailed around the earth in 1519। कह रहे हैं उन्होंने इस तरह से नाव को चलाकर देखा जिससे उन्हें ये अंदाज़ा हुआ कि जो अर्थ है हमारी वो राउंड शेप की है। नेक्स्ट है today we have many photographs of the earth taken from space. कह रहे हैं स्पेस से जो कई सारे फोटोज लिए गए हैं अर्थ के, कह रहे हैं आज के दौर में कई है हमारे पास। All these photographs show that the earth is round shape. कह रहे हैं कि जितने भी फोटोग्राफ्स हैं वो सब ये बताते हैं कि अर्थ जो है वो राउंड शेप में है। The earth looks blue from space because of the presence of water on it. कह रहे स्पेस से अगर हम देखें तो अर्थ जो है वो ब्लू कलर की नज़र आती है क्योंकि अर्थ पर वाटर प्रेजेंट है। अब नेक्स्ट है मूवमेंट ऑफ द अर्थ। अब अर्थ पर मूवमेंट कैसे होता है, same page number, page number 81 पर ही है।
You know that the earth goes around the sun. कह रहे हैं आप सभी जानते हैं अर्थ जो है वो सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है। It also spins on its axis, अपने एक्सिस पर वो रिवॉल्व करती है। Thus the earth makes two kinds of movement. तो कह रहे हैं अर्थ में दो तरह के मूवमेंट्स होते हैं, फर्स्ट है रोटेशन, सेकंड है, अ, रेवोल्यूशन। अब हम पढ़ेंगे यहाँ पर रोटेशन और रेवोल्यूशन जो है उसमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, पेज नंबर है 82। फर्स्ट है rotation. The spinning of the earth on its axis like a top, यानी कि जो स्पिनिंग होती है अर्थ की, एक्सिस जो है उसका टॉप पर, यानी इट कंप्लीट्स वन रोटेशन, वो एक रोटेशन कंप्लीट करती है 24 आवर्स में। The earth rotates from east to west, और अर्थ जो है वो रोटेट करती है कैसे, ईस्ट से वेस्ट की तरफ। The rotation of the earth on its axis cause day and night, इसी रोटेशन से ही जो एक्सिस पर रोटेशन होता है अर्थ का, दिन और रात जो है हमारे होते हैं, ठीक है। As the earth rotates on its axis, कह रहे हैं जैसे ही अर्थ जो है अपने एक्सिस पर रोटेट करती है, one half of its receives the sunlight and the other half it away from the sunlight. कह रहे हैं जो आधा हिस्सा है हमारे अर्थ का उसको सनलाइट मिलती है, वहाँ पर हमारा डे होता है, और जहाँ सनलाइट नहीं मिलती है वहाँ पर हमारा night. The half part of its faces sun has day, और जो हाफ पार्ट है जो हमें नहीं दिख रहा है वो क्या है, night. Since the earth rotates all the time, इसी तरह से अर्थ जो है वो पूरे टाइम रोटेट करती रहती है, डे और night. Follow each other continuously. Sunrises marks the beginning of the day and sunset marks the coming of night. Sunrise निकलना, सूरज निकलता है दिन में, दिन की शुरुआत होती है, सूरज डूबता है तो हमारी रात होती है। ये था हमारा रोटेशन। अब नेक्स्ट सेकंड है revolution. The movement of the earth around the sun is called revolution. कह रहे हैं जो अर्थ का मूवमेंट होता है सन के अराउंड वो कहलाता है revolution. You will learn about in it in the next classes. कह रहे हैं आप इसके बारे में नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ेंगे। नेक्स्ट है इंडियन एस्ट्रोनॉमर्स। अब इंडियन एस्ट्रोनॉमर्स कौन कौन थे? The people who study heavenly bodies, sun, moon, planet and stars are called astronomers. कह रहे हैं वो इंसान जो हेवनली बॉडीज के बा-, बारे में स्टडी की है, जैसे कि हेवनली बॉडीज क्या हैं, सन, मून, प्लैनेट्स और स्टार्स, उनको हम क्या कहते हैं, एस्ट्रोनॉमर्स। नेक्स्ट है India has many astronomers in the part past. कह रहे हैं इंडिया में कई सारे मतलब पहले के एस्ट्रोनॉमर्स हैं, जैसे कि Aryabhata, Aryabhata, Aryabhata was such an astronomer in the first century. First century के he was a great mathematician, ये ग्रेट मैथमेटिशियन थे। He was the first who said that the earth is round. इन्होंने बताया था कि अर्थ जो है वो राउंड शेप की है and it rotates on its axis, और वो अपने एक्सिस पर रोटेट करती है। किसने बताया था? आर्यभट्ट। नेक्स्ट है, सेकंड है Varaha Mihira was another great astronomer who lived in the fifth century, जो फिफ्थ सेंचुरी में रहा करते थे। He wrote many books on astronomy, उन्होंने एस्ट्रोनॉमी पर कई सारी बुक्स लिखी हैं।
नेक्स्ट है to honour these great astronomers India launched its first satellite in the name. कह रहे हैं इनको ऑनर के लिए, एस्ट्रोनॉमर्स को ऑनर के लिए इंडिया ने लॉन्च की थी फर्स्ट सैटेलाइट, जिसका क्या नाम था? आर्यभट्ट, इन 1974 में। Since then our country has launched many satellites. कह रहे हैं उसके बाद हमारी कंट्री ने बहुत से सैटेलाइट्स लॉन्च किए इनटू स्पेस, जैसे कि आपको यहाँ पर नाम गिवन है भास्करा, रोहिणी, एप्पल और इनसेट। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग का पेज नंबर 82 पे लेसन नंबर हमारा ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर 83 पर, हम यहाँ पर एक्सरसाइजेस करेंगे। यहाँ पर हम लोग क्या शो करेंगे, पार्ट नंबर है हम लोग का ये 11। फर्स्ट है इसमें tick the correct option, who is the Indian astronomer of fifth century. कह रहे हैं फिफ्थ सेंचुरी के जो हमारे इंडियन एस्ट्रोनॉमर थे उनका क्या नाम है? आर्यभट्ट या, अ, फर्डिनेंड मैगेलन या फिर मैधवा। तो इनका क्या नाम था? अभी मैंने जस्ट आपको पीछे ही यहाँ लेसन में पढ़ाया है। ये जो हमारे फर्स्ट एस्ट्रोनॉमर थे उनका नाम था आर्यभट्ट। सेकंड है name the planet which has been excluded from solar system. कह रहे हैं उस प्लेनेट का नाम बताइए जिसको सोलर सिस्टम से एक्सक्लूड कर दिया गया, यानी कि बाहर कर दिया गया। तो उस प्लेनेट का नाम है प्लूटो। थर्ड है the movement of earth around its axis is called. कह रहे हैं कि जो मूवमेंट होता है अर्थ का अराउंड इट्स एक्सिस पर, उसको हम क्या कहते हैं? रोटेशन। और अराउंड द सन वो कहलाता है रेवोल्यूशन। ठीक है, क्वेश्चन आंसर है ये हम अभी <clears throat> कॉपी में करेंगे। तो नेक्स्ट हम फिल इन द ब्लैंक्स देख लेते हैं। फर्स्ट है इसमें the dash is our home. कह रहे हैं कि ये क्या है हमारा, अ, the dash is our home. तो अभी देखिए मैंने फर्स्ट में ही आपको पढ़ाया था, क्या था? The earth is our home. Earth जो है वो हमारी क्या है? होम है। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें फिर second, the sun is the dash star. Sun जो है वो कैसा स्टार है? Nearest star. थर्ड है dash was a famous astronomer. Famous astronomer कौन थे? Arya B H A double T, Aryabhata. Dash is now not a planet. अब वो कौन सा है जो प्लेनेट नहीं है? Pluto, P L U T O, A R Y A B H A double T, Aryabhata. Next है the sun is dash then earth. Sun जो है वो अर्थ से कैसा है? बिगर। नेक्स्ट है true false. First the moon has no air and water. Moon पर ना ही एयर है ना ही water, true. Earth is bigger than the sun. Earth जो है वो बड़ी है सन से? नहीं, अर्थ जो है वो छोटी है सन से, कई गुना ज़्यादा। Earth is sound surround, sorry S O R आएगा यहाँ पे, ठीक है। Earth is surround in सॉरी सराउंड नहीं राउंड, अर्थ जो है वो राउंड शेप की है, true. We see the sun during the day, कह रहे हैं कि हम दिन में सूरज को देखते हैं, true. Planets have their own light, कह रहे हैं प्लैनेट्स की खुद की लाइट है, नहीं, वो सनलाइट की जो लाइट होती है वो उस पर आकर पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर है 84 पर, write the names of the following, इनके हमें नाम बताने हैं। द बिगेस्ट प्लेनेट, तो बिगेस्ट प्लेनेट हमारा कौन सा है? Jupiter. The hottest planet, hottest planet है हमारा Venus. The first Indian satellite, first Indian satellite का हमें नाम बताना है यहाँ पर आर्यभट्ट। द स्मॉलेस्ट प्लेनेट, सबसे छोटा प्लेनेट मरकरी, ठीक है। अब इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। आ जाइए पेज नंबर है 83, बी है answer the following question. Question number 1 है what kind of movement does the air make, कह रहे हैं कि एयर में किस तरह का मूवमेंट जो है वो, आ, sorry what kind of movement does the earth make, earth पर किस तरह का मूवमेंट जो है वो होता है, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए अभी मैं आप लोग को यहाँ पर टिक लगवा देती हूँ। पेज नंबर आ जाइए, पेज नंबर 81, ठीक है, पेज नंबर है 81। यहाँ से लिखेंगे, देखिए यू को कैंसिल करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे वी, वी से लेकर we know that the earth goes around the sun, ठीक है। It also spins on its axis, thus the earth make two kinds of movement, rotation और रेवोल्यूशन। ये हो जाएगा हमारा आंसर नंबर 1 जो हमें कॉपी में नोट करनी है, ठीक है। क्लास थर्ड पेज नंबर है 81 पे, तो क्वेश्चन नंबर 1 के सामने यहाँ पर नोट डाउन कर लें पेज नंबर 81। नेक्स्ट है question number 2, what does the sun give us, कह रहे हैं सन जो है वो हमें क्या देता है, तो ये आप यहाँ पर लिख लें, सन हमें क्या देता है, हीट और लाइट, ठीक है। मैं इसको यहीं लिखवा देती हूँ, the sun gives us heat and light. What is revolution, अब इसमें कह रहे हैं कि रेवोल्यूशन क्या है। रेवोल्यूशन देखिए यहाँ पर है पेज नंबर 82 पे, the movement of earth of the earth, earth around the sun is called revolution. Move करना अर्थ का सन के अराउंड, ये कहलाता है रेवोल्यूशन। आंसर नंबर है 3 और पेज नंबर है 82, तो आंसर नंबर 3 के सामने लिख लें, क्वेश्चन नंबर 3 के सामने 82, यहाँ से कॉपी में करने सबको note down. Question number 4, how many planets are there in the solar system. अब हमें बताना है कि सोलर सिस्टम में कितने प्लैनेट्स हैं। तो मैंने अभी आपको कितने प्लैनेट्स बताए थे कि हमारे सोलर सिस्टम में 8 प्लैनेट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ आ जाइए पेज नंबर 80, प्लैनेट्स देखिए अभी मैंने आपको पढ़ाया था, देखिए देयर वर 9 प्लैनेट्स लिखा है इन द सोलर सिस्टम, तो देयर वर 9 को कैंसिल करके यहाँ पर लिखेंगे sorry there were, there लिखेंगे, वर कैंसिल करके आर लिखना है आपको, ठीक है, ऐसे लिखेंगे there are eight planets in the solar system. कितने प्लैनेट्स हैं? एट प्लैनेट्स हैं, किसमें? हमारे सोलर सिस्टम के अंदर, ठीक है। आंसर नंबर फोर, पेज नंबर है एट्टी। तो क्वेश्चन नंबर फोर के सामने यहाँ पर क्या लिख लेंगे? पेज नंबर एट्टी, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों का ये लेसन नंबर ट्वेल्व पार्ट नंबर 11 में कंप्लीट हो गया है। एक्सप्लेनेशन किया है मैंने, एक्सरसाइजेस की हैं और फिर क्वेश्चन आंसर किए हैं। क्वेश्चन आंसर मैंने टिक करवा दिए हैं, लेकिन आप लोगों को इनको कॉपी में नोट डाउन करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। Thank you.